नमस्कार दोस्तों, आज की एक और वीडियो में आज फिर से आप सभी का स्वागत है। तो आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको गाय भैंस को हीट में लाने के लिए एक ज़बरदस्त उपाय बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखते रहें। तो देखिए, इसमें सबसे पहले आपको गुड़ लेना है। गुड़ की मात्रा आपको 250 ग्राम रखनी है। उसके बाद नंबर दो पर आपको सरसों का तेल लेना है। सरसों के तेल की मात्रा आपको 100 ग्राम रखनी है। उसके बाद नंबर तीन पर आपको तिल ले लेने हैं। तिल की मात्रा आपको 250 ग्राम रखनी है। तो इन सबको लगातार पाँच दिन तक शाम के समय अपने पशु को दें। तिल को पहले गर्म करके पीस लें। और नंबर दो पर आपको एलोवेरा के पत्ते 500 ग्राम ताज़ा ले लें और थोड़ा चूल्हे में आग पर उनको भून लें और ठंडा होने पर टुकड़े टुकड़े करके पशु को आठ से दस दिन तक लगातार दें। इससे आपका पशु हीट में आ जाएगा, क्योंकि एलोवेरा में कॉपर, आयरन, मैग्नीशियम, जिंक आदि मिनरल्स पाए जाते हैं, जो आपके पशु को हीट में लाने के लिए काफ़ी ज़्यादा सहायक होते हैं। नंबर तीन पर आपको एग्रीमिन नाम की एक टैबलेट आती है, जो 21 दिन तक लगातार आपको अपने पशु को देनी है। ये एग्रीमिन नाम की टैबलेट बाज़ार में आसानी से मिल जाती है। आपको अपने पशु को पेट के कीड़ों की दवाई भी ज़रूर देनी है। आपको डाइट प्लान ठीक रखना है और मिनरल मिक्सचर, नमक एवं संतुलित आहार अपने पशु को ज़रूर देना है। तो दोस्तों, एक बार फिर से हम आपको ये सारी चीज़ें बता देते हैं। नंबर एक पर आपको गुड़ लेना है 250 ग्राम, सरसों का तेल आपको ले लेना है 100 ग्राम, आपको तिल ले लेने हैं 250 ग्राम। इन सबको लगातार पाँच दिन तक शाम के समय अपने पशु को दें। तिल को पहले गर्म करके आपको पीस लेना है। उसके बाद नंबर दो वाले फार्मूले में आपको एलोवेरा के पत्ते लेने हैं 500 ग्राम। आपको एलोवेरा के ताज़ा पत्ते लेने हैं और उन्हें थोड़ा चूल्हे में आग पर भून लेना है और ठंडा होने पर टुकड़े टुकड़े करके उसमें गुड़, चोकर व आटा मिलाकर अपने पशु को आठ से दस दिन तक लगातार दें। इससे आपका पशु हीट में आ जाएगा, क्योंकि एलोवेरा में जिंक, मैग्नीशियम, आयरन व कॉपर जैसे मिनरल्स पाए जाते हैं, जो आपके पशु को हीट में लाने के लिए काफ़ी ज़्यादा सहायक होते हैं। नंबर तीन वाले फार्मूले में आपको एग्रीमिन नाम की एक टैबलेट लेनी है, जो 21 दिन तक अपने पशु का आपको देनी है। ये टैबलेट बाज़ार में आसानी से मिल जाती है। पशु को पेट के कीड़ों की दवाई भी ज़रूर देनी है। डाइट प्लान आपको ठीक रखना है और मिनरल मिक्सचर भी देना है। नमक और संतुलित आहार अपने पशु को भी ज़रूर देना है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको हमारी आज की ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने और साथियों के साथ शेयर भी कर दें। अगर आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आप हमारा फेसबुक पेज देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लें। धन्यवाद।